Hello and welcome friends, Tally Prime और ERP 9 सीखने के सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो टैली प्राइम या ERP 9 भी कह सकते हैं आप की है। आज के इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं और साथ ही साथ आपको ये भी बता देना चाहता हूं कि संडे को लगेगी और आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और अपने सवाल पूछ सकते हैं। और उम्मीद करता हूं कि सारे लोग जुड़ेंगे और कोशिश करूंगा मैं कि पेरोल पर ही लाइव क्लास में अटेंड करवाऊं आप सबसे। तो जो लोग उस क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं, 8:30 बजे शाम को होगी। अब देखिए सवाल ये उठता है कि सर Journal Voucher में कौन सी एंट्री पास करी जाए, कौन सा ऐसा एंट्री है जो Journal Voucher में पास होता है। तो एकदम ईजिली मैं बताता हूं। देखिए जब भी आप एंट्री पास करने के लिए जाएंगे तो ये बताइए परचेज में क्या होता है। परचेज में आप सीधा सीधा परचेजिंग का काम करते हैं, ठीक है। और सेल्स वाउचर में क्या करते हैं, सेल्स वाउचर में आप सेल्स का काम करते हैं। कंट्रा वाउचर में बैंक से रिलेटेड एंट्रीज होती हैं, ठीक है। पेमेंट वाउचर में पेमेंट से रिलेटेड एंट्रीज होती है। रिसिप्ट वाउचर में रिसीविंग होती है। अब बच गया ले दे के। अब देखिए यहां पर और भी वाउचर्स हैं, जैसे यहां पर देख सकते हैं क्रेडिट नोट, डेबिट नोट। तो क्रेडिट नोट और डेबिट नोट तो जानते ही हैं, रिटर्निंग के लिए जो माल खराब निकलता है उसके रिटर्निंग के लिए यूज होता है। परचेज रिटर्न आप जानते ही हैं, ठीक है। तो ये सारे वाउचर्स के बारे में आप जानते हैं। यहाँ पे सो इनएक्टिव दिया हुआ है, तो और भी वाउचर्स हैं लेकिन इतने कॉमन नहीं है जितना कि कॉमन Journal Voucher है। Journal Voucher के लिए बार बार सवाल आता है कि Journal Voucher में सर कौन सी एंट्री करी जाए। तो चलिए आज Journal Voucher को समझते हैं। यानी कि जो एंट्री कहीं भी पॉसिबल नहीं है वो होगी Journal Voucher में, ठीक है। तो चलिए चलते हैं Journal Voucher में, यहां से वापस से आ जाते हैं और यहां से हम सेलेक्ट कर लेते हैं जनरल, यानी आप टैली प्राइम में इसका यूज करना चाहते हैं तो चलिए अब एंट्री पास करते हैं। अब इसके लिए एक सवाल मैं लेता हूं। जैसे मान लीजिए कि हमारी एक कंपनी है, कंपनी का नाम आपने देखा ही, यहां पर कंपनी का क्या नाम है, इंडियन शॉप, ठीक है। अब इसमें कई प्रकार के व्यवसाय होते हैं, लेकिन हम अपने पर्सनल यूज के लिए सामान परचेस कर रहे हैं। अब वो कोई भी सामान हो सकता है। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं यहां पर फ्रिज ले रहा हूं। क्या ले रहा हूं, फ्रिज। तो अभी हमने फ्रिज का कोई स्टॉक आइटम बनाया नहीं है, तो यहां से ये फ्रिज बनाएंगे। और ये कोई स्टॉक आइटम नहीं, ये एक तरह से आपकी संपत्ति होगी, निजी संपत्ति होगी। तो इसका ग्रुप हम फिक्स्ड एसेट रखेंगे, ये हमारा एसेट होगा। तो यहां पे मैं लिखता हूं फ्रिज, FRIDGE, ठीक है। अब मान लीजिए ये फ्रिज सैमसंग का है, तो ये सैमसंग लिख दिया हमने, ठीक है। और एंटर किया, एंटर किया। ये कहां जाएगा, ये जाएगा फिक्स्ड एसेट में, तो ये फिक्स्ड एसेट कर दिया हमने। एंटर करके नीचे आएंगे, यहां पे एंटर करेंगे, यहां पे एंटर करेंगे, एंटर करते हुए इसको करा लेंगे एक्सेप्ट। ये एक्सेप्ट करा लिया। फ्रिज कितने का है, मान लीजिए 40,000 का डबल डोर वाला फ्रिज हम परचेस कर रहे हैं, ठीक है, ये कर लिया। अब यहां पर आ रहा है क्रेडिट। अब ध्यान से समझिएगा क्रेडिट किसे करेंगे। क्रेडिट करेंगे उसको जिससे कि हम ये सामान परचेस कर रहे हैं उधारी में, ठीक है, उधारी में परचेस कर रहे हैं। अगर हम उधारी में नहीं परचेस करते तो पेमेंट कर देते, तो पेमेंट करते तो पेमेंट वाउचर में एंट्री पास हो जाती, ठीक है। लेकिन अभी हम उधारी में कर रहे हैं तो यहां अल्ट सी करके एक और खाता हमें बनाना होगा, एक और लेजर हमें बनाना होगा। जैसे मान लीजिए परचेस हो रहा है सूरज ट्रेडर्स से, ठीक है, सूरज ट्रेडर्स, ठीक है, ये सूरज ट्रेडर्स कर दिया, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। अब बताइए इनसे परचेज कर रहे हैं तो इनको पैसा मिलेगा नहीं, और ये परचेजिंग है, परचेजिंग तो नहीं है ना, परचेज में कब एंट्री होती है, जबकि आप बिजनेस से संबंधित सामान बेचने के लिए लाते हैं खरीद करके किसी होलसेलर पार्टी से, तो परचेज में तो जाएगा नहीं है, ठीक है, और सेल्स में भी तो नहीं जाएगा क्योंकि सेल तो हम कर ही नहीं रहे हैं, ठीक है। ऐसे कंडीशन में ये चला जाएगा करंट लाइबिलिटीज में। कहां जाएगा? करंट लाइबिलिटीज, ठीक है, इसे डाल दिया करंट लाइबिलिटीज में, एंटर किया, एंटर किया, एंटर किया, एंटर किया, एंटर किया और एंटर करते हुए इसे करा लिया एक्सेप्ट, ठीक है। अब यहां पर ये आ गया, अब इसको एंटर करते हुए आप करा लीजिए एक्सेप्ट। ये हो गई Journal Voucher में एंट्री। अब इसी चीज को टैली ERP 9 में कैसे करेंगे, एकदम आसान है। देखिए यहां से आए, अकाउंटिंग वाउचर पे गए। अब ये एक कंपनी है केवी इंटरनेशनल के नाम से, और यहां पर आपको Journal Voucher दिखाई पड़ रहा होगा। यहां पे ऑलरेडी डेबिट आ रहा है, तो यहां अल्ट सी करके मैं बना लेता हूं। क्या बनाना है हमें, जैसे मान लीजिए वहां फ्रिज बनाया था और फ्रिज को ही रेफ्रिजरेटर भी बोलते हैं, तो ये लिख दिया रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर, ठीक है। ये एंटर किया, एंटर किया, इसको डालेंगे फिक्स्ड एसेट में, तो ये फिक्स्ड एसेट कर दिया। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और इसको एक्सेप्ट करेंगे। ये पर्सनल यूज के लिए है, तो मान लीजिए ये 50,000 का है, तो ये 50,000 कर दिया, ठीक है। एंटर करेंगे, यहां पर क्या आएगा, यहां पर करंट लाइबिलिटी आएगी। तो सूरज ट्रेडर्स था, तो ये सूरज ट्रेडर्स यहां पे कर देता हूं मैं, और एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, ये जाएगा करंट लाइबिलिटीज में, क्योंकि उधारी में हो रहा है परचेजिंग, इसीलिए इसे डालेंगे करंट लाइबिलिटीज में और इसको एक्सेप्ट कराएंगे और इस तरीके से इसको एक्सेप्ट करा लिया। अब जब हमें प्रिंट आउट देखना होगा तो हमें प्रिंट आउट भी देख सकते हैं। ये जनरल एंट्री है हमारी, यहां से अल्ट पी करेंगे और यहां से इसको यस कर देंगे। ये देखिए ये आपका प्रिंट आउट है, कुछ इस तरीके से प्रिंट आउट आएगा। ये जो एंट्री है इस तरह की एंट्री Journal Voucher में पास करी जाती है। इसके अलावा टीडीएस वगैरह की भी एंट्री आप Journal Voucher में कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो से कंफ्यूजन दूर हो गई होगी, और अगर आपको किसी और भी इस तरह के वीडियो की जरूरत है तो आप मुझे सीधा बता सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching this video.